अस्सलाम वालेकुम, welcome back to the another new video. Mothervlogs में आप सभी का वेलकम है। आज हम बात करने वाले हैं वो कौन सा trimester है जिसमें आपका जो ज़्यादा वेट गेन होता है, मोस्ट ज़्यादा वेट गेन होता है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। वो कौन सा trimester है, वो कौन से trimester में आपका ज़्यादा वेट बढ़ता है, तो उसके बारे में जानेंगे। तो वीडियो अच्छी लगी तो डू लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, और छोटी सी वीडियो है, एंड तक बने रहिए, बहुत अच्छी जानकारी प्रोवाइड होने वाली है। तो अगर आप एक प्रेग्नेंट लेडी है, इस वक्त आपकी फर्स्ट प्रेगनेंसी है, तो बता दूं which trimester do you gain the most weight. आपको नोजिया वॉमिटिंग है तो आपका वेट फर्स्ट trimester में थोड़ा कम ही गेन होगा। आगे जो बताने वाली हूँ मैं उसमें आपको पता चलेगा प्रॉपर आंसर। तो आपको क्वेश्चन तो पता चल ही चुका होगा, तो आंसर की तरफ बढ़ते हैं। The average rate of the gain during the second trimester may be the slightly higher than, uh, than that during the third trimester. Uh, second trimester के बाद थोड़ा बढ़ता है, स्लाइटली थोड़ा अच्छा ग्रो होता है, मगर थर्ड trimester में बहुत अच्छे से गेन होता है proper weight. Uh, within a populations the range of the gestational weight gains is the wider among the overweight women than among the normal weight or underweight women. यानी सेकेंड trimester से बढ़ना स्टार्ट होता है, मगर थर्ड trimester में बहुत अच्छे से बढ़ता है। कहने का मतलब है, यहाँ पर लिखा भी है, यहाँ पर लिखा है कि सेकेंड trimester में भी द स्लाइटली, थोड़ा सा सेकेंड trimester से बढ़ना स्टार्ट होता है, higher than that during the third trimester. Within a population the range of gestational weight gains is the wider among that women can among the normal weight or underweight among the. कुछ लेडीज़ ऐसी हैं जिनको फर्स्ट trimester से ही वेट गेन हो जाता है, बिकॉज उन्हें नोजिया वॉमिटिंग की कोई शिकायत नहीं होती, बल्कि उन्हें अच्छा खाया जाता है, उनको ज़्यादा भूख लगती है। तो इस वजह से कुछ लेडीज़ का, कुछ ही लेडीज़ का, ऐसा फिर से मेंशन कर रही हूँ, सबका सेम नहीं होता, हर एक प्रेगनेंसी अलग-अलग होती है, हर माँ की जर्नी का एक्सपीरियंस अलग होता है। ये प्रेगनेंसी की जो जर्नी स्टार्ट होती है फर्स्ट वीक से लेके 41 वीक्स तक की ये जो जर्नी होती है 9 मंथ की, और ये 3 trimester की जर्नी होती है, first trimester, second trimester, third trimester. तो हर एक दिन एक नया एक्सपीरियंस, हर दिन एक नया मूड स्विंग कह लीजिएगा, नया एक्सपीरियंस कह लीजिएगा। किसी दिन बहुत खुश, बहुत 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 ज़्यादा खुशी फील होती, किसी दिन बहुत सैड फील होता है, किसी दिन बहुत ज़्यादा इमोशनल फील होता है। तो मूड स्विंग्स बहुत ज़्यादा होते रहते हैं, अप डाउन्स तो कंटिन्यूसली बने रहते हैं ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। तो मुझे ज़रा ज़्यादा इमोशनल फील्स होते फील होता था, और बहुत कभी सैड ज़्यादा फील होता था। कभी दिल रोने को चाहता था तो कभी बहुत ज़्यादा हंसने को, कभी अंदर से बहुत ज़्यादा खुशी फील होती थी। छोटे छोटे एक्सपीरियंस जैसे कि आपके पार्टनर आपके लिए कभी कुछ कभी कुछ, कभी चॉकलेट, कभी कुछ ऐसा ले आते हैं तो अंदर से वंडरफुल सी एक बहुत अच्छी सी फीलिंग आती है। तो इसीलिए कहा जाता है कि प्रेगनेंसी का हर एक दिन इंजॉय करना चाहिए आपको आपके पार्टनर के साथ। जब आपके पार्टनर अंडरस्टैंडिंग होंगे, आपके साथ हर एक मोमेंट, हर एक लम्हे को एंजॉय करेंगे तो आप खुश रहेंगे तो नॉर्मल डिलीवरी के ज़्यादा चांसेस बढ़ेंगे। अगर आप खुश नहीं रहेंगे तो स्ट्रेस बढ़ेगा, जिससे बीपी वगैरह फ्लक्चुएशन के ज़्यादा चांसेस हो सकते हैं। तो इसीलिए कोशिश करें कि जब भी आपकी प्रेगनेंसी स्टार्ट हो तो हर दिन एक अच्छे से इंजॉय करने की पूरी कोशिश करें। कोशिश तो कर ही सकते हैं। इंशाअल्लाह सबकी नॉर्मल डिलीवरी हो, सबके हक़ में अच्छी सी दुआ है। लेडीज़ का वेट गेन होना भी अच्छा माना जाता है, ऐसा कहा जाता है बड़े लोगों का।